फ्रेंड्स, अगर आप लोग saitama inu token या कोई भी जो अभी मार्केट में हाइप क्रिएट कर रही है टोकन, उस टोकन से अगर आप लोग प्रॉफिट अर्न करना चाहते हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि क्रिप्टो में प्राइस बढ़ना आम बात है, क्योंकि बहुत सारे क्राइटेरिया होते हैं जिससे टोकन का प्राइस बढ़ता है। कोई बहुत ज़्यादा फेमस हो जाता है, बहुत ज़्यादा बायर्स आ जाते हैं, या फिर वो टोकन कहीं किसी एक्सचेंज पे लिस्ट होने की इन्फॉर्मेशन होती है, या टोकन की बर्निंग होती है, कुछ पॉजिटिव न्यूज होती है, या वो अपने प्रोजेक्ट में कुछ फीचर्स ऐड कर रहा होता है। बहुत सारे क्राइटेरिया हैं प्राइस बढ़ने का। लेकिन फ्रेंड्स, हमारी स्ट्रैटेजी क्या होना चाहिए? क्रिप्टो का प्राइस बढ़ना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, बड़ी बात है कि उस प्राइस बढ़ने को हमने प्रॉफिट में कन्वर्ट किया या नहीं, क्योंकि क्रिप्टो मार्केट काफ़ी वोलाटाइल है। कभी किसी कॉइन का प्राइस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, कभी डाउन हो जाता है। तो ऐसे में हमें किन स्ट्रेटजी को फॉलो करना चाहिए जिससे हमारा केवल और केवल प्रॉफिट हो, कोई भी लॉस नहीं हो। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को ये सारी ही चीज़ें बताने वाली हूँ, तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए friends, without wasting any time let's start the video. Friends, अभी आप लोग देखेंगे saitama inu token को कॉइन मार्केट कैप पे मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। पिछले 24 आवर्स में अराउंड 26% इसका प्राइस बढ़ा है। क्यों बढ़ा है आप लोगों को भी पता है, इसकी टोकन की बर्निंग हुई थी अभी। उसके बाद अभी आप यहाँ पे प्राइस देखेंगे 7 डेज का, तो देखेंगे 50% बढ़ा हुआ है। और यहाँ पे 30 डेज में देखेंगे तो ये इस टोकन का प्राइस 27% से डाउन हुआ है। उसके बाद 90 डेज में देखेंगे तो 51% डाउन हुआ है। और यहाँ पे ऑल टाइम की बात करें तो यहाँ पे 74,732% इसका प्राइस बढ़ा हुआ है स्टार्टिंग से। लेकिन फ्रेंड्स, यहाँ पे एक चीज़ देखिएगा, एक चीज़ आप नोटिस कीजिएगा कि अगर आप लोगों ने इसके स्टार्टिंग में एक रुपये लगाया होता तो अभी आप लोगों का वो प्राइस बढ़ करके सात सौ सैंतालीस रुपये हो चुका होता। तो अब आप लोग कह रहे होंगे कि अगर हम इस टोकन को और होल्ड करें तो हमारा और भी ज़्यादा यहाँ पे प्रॉफिट होने वाला है। लेकिन एक चीज़ मैं आप लोगों को बताती हूँ कि आप लोगों ने नोटिस किया होगा सेफ मून को, डॉज कॉइन को और शिबा इनु टोकन को, इन तीनों टोकन को अगर आप लोगों ने देखा होगा तो आप लोगों ने देखा होगा कि एक टाइम था बहुत ज़्यादा मार्केट में हाइप क्रिएट की, उसका प्राइस बहुत ज़्यादा बढ़ा, उसके बाद जब डाउन हुआ तो बहुत ज़्यादा डाउन हुआ है और अभी वहाँ पे प्राइस बिल्कुल भी आधा से भी बहुत कम हो गया है, आधा से भी आधा बहुत ज़्यादा कम हो गया है, अराउंड 70-80% डाउन हो चुका है प्राइस। तो आप लोग सोचिए, अगर आप लोगों ने उस जो हाइप मार्केट था, जो उसका प्राइस बढ़ा हुआ था, अगर उस पॉइंट पे अगर आप लोगों ने बाई किया होगा और बाई करके अगर आप लोग अभी होल्ड कर रहे होंगे तो आप लोग इमेजिन कर सकते हैं कि आप लोगों का कितना लॉस दिख रहा होगा। और लॉस से ज़्यादा होती है फ्रेंड्स टेंशन। जब हमारा पोर्टफोलियो, हमारा वॉलेट, हमारा एसेट लॉस में दिख रहा होता है तो हमें काफ़ी टेंशन होता है कि पता नहीं इसका प्राइस कब बढ़ेगा।
तो ऐसे में फ्रेंड्स आप लोगों को कुछ स्ट्रैटेजी फॉलो करना चाहिए, जैसे कि जब भी किसी कॉइन का अगर प्राइस बहुत ज़्यादा बढ़ता है तो हमें एक टारगेट सेट कर लेना चाहिए कि इस टोकन से हमें 50% या 100% प्रॉफिट अर्न करना है। अगर हमने हज़ार रुपया लगाया है तो 2000 होता है, तो सबसे पहले आप लोगों का स्ट्रेटजी हो कि हमने जो हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट लिया है वो निकल जाए, उसके बाद ही हम सोचेंगे कि इससे और ज़्यादा कितना प्रॉफिट हो। और जैसे ही फिर उस टोकन का प्राइस घटता है, मैंने अभी आप लोगों को दिखाया कि 30 डेज में इसने इतन, इसका प्राइस इतना घट गया था, 90 डेज में 50% उसका प्राइस डाउन हो चुका था। तो ऐसे में हमें जब प्राइस पंप दिखे तो हमें सेल करना चाहिए, अपनी स्ट्रेटजी लगा करके 20% 20% करके सेल करना चाहिए। और फिर जब मार्केट डाउन हो, जब प्राइस डाउन हो, तो फिर से उस टोकन को बाई करना चाहिए। क्योंकि मैंने सेफ मून को बाई किया था, सेफ मून में मैंने छः हज़ार रुपये इन्वेस्ट किए थे, वो प्राइस बढ़ करके तीन चार दिनों में ही वो फोर्टी एट थाउजेंड हो गया था। लेकिन मैंने वहाँ पे गलती किया, एक लालच मैंने वहाँ पे दिखाया कि हो सकता है ये मेरा लाखों हो जाए, लेकिन उसके बाद जब प्राइस डाउन हुआ तो वहाँ पे क्या होता है कि जब एक बार हम प्राइस बढ़ा हुआ देख लेते हैं तो हमारे दिमाग में चल रहा होता कि अरे इससे तो मैं फोर्टी एट थाउजेंड यहाँ पे मेरा प्रॉफिट हो रहा है, अब ट्वेंटी फोर थाउजेंड ही हो रहा है, अभी मैं सेल नहीं करूँगी, फिर से इसका प्राइस बढ़ेगा। तो वहाँ पे मैंने एक मिस्टेक किया था कि मैंने उसको सेल नहीं किया था। अभी के डेट में वहाँ पे बहुत ज़्यादा उसका प्राइस नहीं है, जितना मैंने इन्वेस्ट किया था अराउंड उतना ही है, दो चार हज़ार ज़्यादा है। लेकिन एक बार जब हम देख लेते हैं तो यहाँ पे क्या होता है कि हम इससे इमोशनली अटैच हो जाते हैं। तो लेकिन फ्रेंड्स आप लोगों को क्रिप्टो में इमोशनली ट्रेड नहीं करना है। यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है कि जैसे ही प्राइस बढ़े तो हमें कुछ ना कुछ टोकन को सेल करके सबसे पहले अपना एसेट निकालना है, जितना हमने इन्वेस्टमेंट किया है उस पैसे को निकालना है, उसके बाद उससे प्रॉफिट अर्न करना है। मैंने शिबा इनु से अच्छा खासा प्रॉफिट अर्न किया, वहाँ पे मैंने इमोशनली ट्रेड नहीं किया। अभी पिछले भी आ, कुछ दिन पहले जो अराउंड वन मंथ पहले इसका शिबा इनु का प्राइस बढ़ा था, मैंने वहाँ पे अपना टोकन सेल किया, हाफ टोकन सेल किया और अपना जितना इन्वेस्टमेंट था उससे डबल वहाँ से मैंने प्रॉफिट अर्न किया है। और अभी भी जितना मैंने इन्वेस्ट किया है उससे थोड़ा बहुत कम अभी भी उसका वैल्यू शो कर रहा है, लेकिन प्राइस बहुत ज़्यादा डाउन हो गया है। सेफ मून में भी अभी लॉस नहीं है, लेकिन वो जो प्रॉफिट मैंने देखा था फोर्टी एट थाउजेंड का वो नहीं दिख रहा है। डॉज कॉइन की अभी बात करें तो फिफ्टी फाइव रुपीज़ तक गया है, लेकिन अभी आप देखेंगे तो टेन रुपीज़ के आसपास चल रहा है डॉज कॉइन। तो अगर जो लोग फोर्टी फाइव रुपीज़ फिफ्टी रुपीज़ पे बाई किए होंगे तो सोच सकते हैं उनका कितना लॉस दिख रहा होगा। तो ऐसे में फ्रेंड्स हमें क्या करना चाहिए कि बस यही स्ट्रेटजी फॉलो करना चाहिए, इमोशनली ट्रेड नहीं करना चाहिए। अगर saitama inu से आप लोगों का प्रॉफिट हो तो आप लोग पहले अपना इन्वेस्टमेंट निकालिए, उसके बाद यहाँ से प्रॉफिट अर्न कीजिएगा। और जब प्राइस डाउन होना फिर आप लोग उस टोकन को बाई कर सकते हैं, थोड़े बहुत और बाई कर सकते हैं और होल्डिंग कीजिए। होल्डिंग ऐसा नहीं है कि आप लोग अभी सोच रहे हैं कि मैंने 2021 में या 2022 में मैंने इसको बाई किया है और मैं करोड़पति बन जाऊंगा, ऐसा नहीं होता है फ्रेंड्स, क्योंकि क्रिप्टो मार्केट हाईली वोलाटाइल है। अभी बिटकॉइन को भी देख सकते हैं, जिन्होंने अगर 45 लाख 50 लाख पे बाई किया होगा और बाई करके वो होल्ड कर रहे होंगे तो उनका कितना लॉस दिख रहा होगा। लॉस से ज़्यादा हमें टेंशन होती है, उस टेंशन को हमें यहाँ पे नहीं रखना है, हमें इमोशनली ट्रेड नहीं करना है। आप लोगों में से बहुत लोगों का कॉन्ट्राडिक्शन हो सकता है मेरे स्ट्रैटेजी पे, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग इसे निगेटिव वे में कमेंट नहीं कीजिएगा, आप लोग अपना स्ट्रैटेजी मुझे शेयर कीजिएगा। हो सकता है मेरे स्ट्रैटेजी से बेटर आपका स्ट्रैटेजी हो, मैं आपका स्ट्रैटेजी शेयर करूंगी नेक्स्ट वीडियो में कि हाँ इन लोगों का ये स्ट्रैटेजी है, और आप लोग अपना प्रॉफिट बताइएगा कि आप लोगों ने किस टोकन से कितना प्रॉफिट अर्न किया और क्या स्ट्रैटेजी आप लोगों ने यहाँ पे फॉलो किया है। आप लोगों में से बहुत लोग मेरे इस स्ट्रेटजी से कॉन्ट्राडिक्ट होकर के बहुत सारे निगेटिव कमेंट कर देते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं आप लोगों को इनवाइट कर रही हूँ, आप लोग अपना स्ट्रेटजी शेयर कीजिए। मैंने अपना शेयर किया है कि मैं इस तरीके से, क्योंकि एक दो बार लॉस के बाद लॉस तो कंप्लीट नहीं हुआ है, क्योंकि क्रिप्टो में जब तक अगर हम लोग सेल नहीं करेंगे लॉस नहीं होगा, और जब तक हम लोग सेल नहीं करेंगे हमें प्रॉफिट भी नहीं होगा। तो आप लोग अपना स्ट्रेटजी शेयर कीजिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपके कमेंट का मैं वेट करूंगी कि आप लोग किस टाइप से अपना जो क्रिप्टो करेंसी का trading है करते हैं, क्या स्ट्रेटजी फॉलो करते हैं। तो फ्रेंड्स अब मैं आप लोगों को saitama inu से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रही हूँ, वरना आप लोग कहेंगे कि आपने saitama inu पे वीडियो बनाया और इसके बारे में कुछ बताया ही नहीं। तो फ्रेंड्स मैं आप लोगों को यहाँ पे बताती हूँ, देखेंगे अभी तो saitama inu का जो करेंट रैंक है यहाँ पे 2836 रैंक है और इसका प्राइस देखेंगे तो zero point five time zero two six है और प्राइस तो देख ही रहे हैं 25% बढ़ा है, इसके बारे में मैंने आप लोगों को बताया ही। मार्केट कैप की बात करें तो देख सकते हैं मार्केट कैप भी अच्छा खासा यहाँ पे 114 बिलियन का यहाँ पे मार्केट कैप है। और यहाँ पे सप्लाई की बात करेंगे तो यहाँ पे सप्लाई बहुत ज़्यादा है, 100 क्वाड्रिलियन टोटल सप्लाई है और यहाँ पे जो टोटल सर्कुलेटिंग सप्लाई है यहाँ पे 44 क्वाड्रिलियन है। तो जब क्वाड्रिलियन में सप्लाई होगा तो जाहिर सी बात है टोकन का प्राइस जब इसकी बर्निंग होगी तो बढ़ेगा ही, टोकन का सप्लाई कम होगा तो बढ़ेगा ही। और एक्सचेंज की बात करें किन किन एक्सचेंज पे लिस्टेड है तो देख सकते हैं ये एम ई एक्स सी ग्लोबल पे है, बिटमार्ट पे है, एक्स टी डॉट कॉम पे है, हॉटबिट पे है, ला टोकन पे है। तो आप लोग बिटमार्ट से इसे ट्रेड कर सकते हैं, एम ई एक्स सी से भी कर सकते हैं, हॉटबिट से भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आप लोग trading करना चाहते हैं अच्छे एक्सचेंज से तो आप लोग यहाँ पे M E X C global exchange या बिटमार्ट, ये दो एक्सचेंज से आप लोग इसे ट्रेड कर सकते हैं। और अगर आप लोगों ने एम ई एक्स सी या बिटमार्ट हो गया, ला टोकन है, हॉटबिट, अगर आप लोगों ने नहीं ज्वाइन किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पे क्लिक करके आप लोग अकाउंट अपना क्रिएट कर सकते हैं, साइन अप कर सकते हैं।
तो आप लोग यहाँ से इसे ट्रेड कर सकते हैं। इसके वेबसाइट पे जाएंगे तो बहुत सारे फीचर्स हैं इसके वेबसाइट पे, देखेंगे तो इसका मास्क अभी रिलीज हुआ है, आप लोगों को भी पता हो गया होगा, काफ़ी दिन हो गया है। और बहुत सारे यहाँ इनके प्रोजेक्ट में खास है, देख सकते हैं आप लोग। यहाँ पे ये फर्स्ट टोकन है, फर्स्ट नहीं मतलब ये कम्युनिटी ड्रिवन टोकन है और ये ऐसा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रहे हैं जिससे सब लोगों को यहाँ पे फाइनेंशियली फ्रीडम हो, मीन्स कि वो प्रॉफिट अर्न करें, कुछ पैसे अर्न करें और खुद के ऊपर खर्च करें, मतलब फाइनेंशियली एक सपोर्ट की तरह ये इनका यहाँ पे टारगेट है। और बहुत सारी चीज़ें हैं, इनका विजन मिशन देखेंगे तो बहुत सारी मीन्स ये देखेंगे नेटवर्क, ये जो मैंने आप लोगों को बताया था कि यहाँ पे ये मार्च मई में मई में ये टोकन आया है और अभी आप देखेंगे मई से यहाँ पे तो छः सात मंथ हुए हैं, छः सात मंथ में इसने बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट दिया है। आई होप कि ये आगे आने वाले दिनों में भी इस टोकन का ऐसे ही प्राइस बढ़ेगा और आप लोगों को यहाँ से अच्छा खासा प्रॉफिट हो। अगर आप लोगों ने कुछ टोकन को मिस किया है, जैसे शिबा इनु को मिस किया है आपने, डॉज कॉइन को मिस किया है, फ्लॉकी इनु को मिस किया है, तो आप लोग इस टोकन को कंसीडर कर सकते हैं। लेकिन अभी आप लोग इस टोकन को बाई नहीं कीजिएगा, थोड़ा सा टाइम दीजिए, ये टोकन का प्राइस फिर से कम होगा तब बाई कीजिएगा, क्योंकि अगर अभी आप बाई किए प्राइस कम हो गया तो आप लोग स्टक हो जाएंगे, आप लोगों को लॉस दिखेगा, आप लोगों का टेंशन बढ़ेगा। तो आई होप फ्रेंड्स कि इस वीडियो में मैंने आप लोगों को कंप्लीट डिटेल दे दी है क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you and thanks for watching.